Hello, welcome to Jha kitchen. ये देखिए Jha kitchen में आज मैं किस चीज़ की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ आइसक्रीम स्टाइल केक की रेसिपी। तो ये बिल्कुल देखने में आइसक्रीम जैसा लग रहा है, पर ये है केक। तो आइए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है छोटे साइज़ के स्टील का ग्लास और सब में डाल देंगे दो तीन बूंद ऑयल, रिफाइंड ऑयल, और ब्रश या हाथ से इसको ग्रीस कर लेंगे ग्लास को। और यहाँ पे मेरा जो है वो दो ग्लास ग्रीस हो चुका है, चारों ग्लास ग्रीस हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा नॉर्मल आटा लिया है मैंने, इसकी जगह आप मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा आटा डालकर ब्रश से हम फैला लेंगे चारों साइड भी और बेस में भी। तो चारों ग्लास में मैंने फैला लिया है और तब तक मैंने कुकर को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। और जो एक्स्ट्रा आटा है वो ग्लास से हम झाड़ कर निकाल देंगे। तो अब हमारा ये ग्लास जो है वो बेक होने के लिए रेडी है। अब मैंने यहाँ पे लिया है ये तीन पैकेट स्मॉल साइज़ के ऑरेंज क्रीम बिस्किट। ये जो पाँच रुपए का एक आता है वो वाला स्मॉल साइज़ वाला है, तीन पैकेट लिए हैं। और सारे बिस्किट्स को हम पहले तोड़ लेते हैं। तोड़ने से क्या होगा कि इसका जो पाउडर है ना वो अच्छी तरह से ईजिली फाइन पाउडर बनेगा, टुकड़े नहीं रहेंगे बीच में। तो अब हमारा बिस्किट जो है वो टूट चुका है। अब हम मिक्सर ग्राइंडर का जार लेंगे और इसमें सारे बिस्किट के टुकड़े को डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने ढक्कन लगा दिया है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। और ये ग्राइंड होके हमारा पाउडर रेडी है। ट्रांसफ़र कर लेते हैं मिक्सिंग बाउल में। तो अब हमने सारे पाउडर को निकाल लिया है एक मिक्सिंग बाउल में।
और यहाँ पे मैंने लिया है दूध। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे है, उबला हुआ दूध, ना ही गर्म है, ना ही ठंडा है। थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे। तो गुठलियाँ को तोड़ते हुए अच्छी तरह से बैटर हम रेडी कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएँगे और थोड़ा दूध चाहिए। एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, नहीं तो वो गीला होने का चांस रहेगा। और यहाँ पे मेरा बैटर जो है वो दूध और बिस्किट का पाउडर मिक्स हो चुका है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच बेकिंग सोडा
Sorry baking powder.
और वन Fourth चम्मच बेकिंग
सोडा.
अब हम यहाँ पे डालेंगे दो छोटा चम्मच लेमन जूस या फिर एक बड़ा चम्मच। मिक्स करेंगे और दो पार्ट बैटर को एक साइड और एक पार्ट बैटर को एक साइड रख लेंगे। तो अब दो पार्ट जिसमें रखा था उसमें मैंने डाला है दो चम्मच कोको पाउडर और जिसमें एक साइड रखा था उसमें डाला है थोड़ा सा ऑरेंज फ़ूड कलर। और कोको पाउडर वाले पार्ट में तीन चार चम्मच दूध डाल के परफेक्ट घोल को कर लेंगे और फ़ूड कलर भी मिक्स कर लेंगे दूसरे पार्ट में। अब हम एक एक चम्मच कोको पाउडर वाला घोल डालेंगे सारे ग्लास में। और ये देखिए यहाँ पे सब में मैंने एक एक चम्मच घोल डाल दिया है। अब हम वापस जो भी हमारा ऑरेंज वाला घोल है वो चारों ग्लास में डिवाइड कर देंगे। और ये हमने चारों ग्लास में डालकर ख़त्म कर लिया घोल को। और जो हमने दो पार्ट लिया था घोल, वो अभी भी आधा हमारा बचा हुआ है तो वापस एक एक चम्मच अब डाल देंगे उसको। यानी पहले कोको पाउडर वाला घोल, फिर ऑरेंज वाला घोल और फिर वापस कोको पाउडर वाला घोल। और ये हमने डाल दिया चारों ग्लास में और इस तरह से थोड़ा चम्मच से फैला लेंगे, लेयर को कवर कर देंगे ताकि ऑरेंज वाला ऊपर से ना दिखे। तो सारे ग्लास में हम इसी तरह से कर लेंगे।
या तो चम्मच से फैला सकते हैं और या फिर हाथ से भी ग्लास को इस तरह से टेढ़ा करके सब साइड फैला सकते हैं। मैंने कि ऊपर का कवर जो है वो कोको पाउडर वाले गोल से कवर हो जाना चाहिए। तो अब हमने सारे ग्लास में केक के बैटर को डाल दिया है और थोड़ा सा टैप करेंगे जिससे कि एक्स्ट्रा जो एयर होगा वो निकल जाएगा और बबल्स निकल जाएँगे। और अब हमने लिया ये आइसक्रीम स्टिक और सबके सेंटर में एक एक आइसक्रीम स्टिक डाल देंगे। केक हमारा अब बेक होने के लिए रेडी है और छः से सात मिनट हमने प्रीहीट कर लिया था कुकर को मीडियम फ्लेम पे और इसमें रख दिया एक स्टैंड और इसमें डाल देंगे सारे ग्लास को। कुकर गर्म है तो बिल्कुल सावधानी पूर्वक रखना है। और यहाँ पे मैंने स्टिक को सीधा कर लिया है। अभी हमें कुकर का लिड जो है ऊपर से रख देना है और सीटी को खोल लेना है। और मीडियम फ्लेम पे दो मिनट, उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो करके और बारह तेरह मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे। तो अब लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये बेक होके हमारा पूरी तरह से रेडी है। टाइमिंग में दो चार मिनट का फ़र्क हो सकता है, वो डिपेंड करता है फ्लेम पे, बर्तन पे। और गैस हमने बंद कर दिया है। आप चाहे तो कुकर में भी ठंडा होने दे सकते हैं। मैं इसको निकाल के नीचे ठंडा होने दे रही हूँ ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और यहाँ पे ये ठंडा हो चुका है। तो चाकू को ग्लास के चारों साइड थोड़ा थोड़ा घुमाकर और केक इस तरह से ईजिली हमारा बाहर आ जाएगा। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से सारा आइसक्रीम स्टाइल केक हमारा बाहर आ गया है, चोको ऑरेंज फ्लेवर का। तो ये रेडी है हमारा choco orange ice cream style cake. तो आप भी बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। Thank you for watching.